नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सीएम हेमंत सोरेन ने मंत्रियों व सत्ताधारी दलों के एमएलए के साथ बैठक में सुखाड़ पर दिया भरोसा। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में रांची के कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास में शनिवार को झामुमो, कांग्रेस और राजद के मंत्रियों एवं विधायकों की बैठक हुई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता वाली ये बैठक Jharkhand के विकास को लेकर कई मायनों में महत्वपूर्ण थी। बता दें, इस बैठक में मंत्री एवं विधायकों ने मुख्यमंत्री के साथ क्षेत्रवार कम बारिश की वजह से सुखाड़ की स्थिति पर विचार विमर्श किया। इस दौरान विधायकों ने मुख्यमंत्री से कहा कि उनके क्षेत्र में विकास कार्यों को लेकर जो समस्याएं आ रही है उनका जल्द समाधान किया जाए। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता वाली बैठक में इसके अलावा कई और महत्वपूर्ण मुद्दों पर भी गहन विचार विमर्श हुआ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी बिंदुओं पर गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए सत्ता पक्ष के मंत्रियों एवं विधायकों द्वारा उठाए गए जनहित के मुद्दे पर राज्य सरकार द्वारा पूरा सहयोग किए जाने का भरोसा दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमारी सरकार जन आकांक्षाओं की सरकार है। बिना कोई भेदभाव के राज्य के सभी वर्ग समुदाय के लोगों के लिए मिलजुल कर काम करना है। राज्य में विकास की गति को तेज करने के उद्देश्य से सरकार की हर योजना को गांव-गांव, घर-घर तथा विकास की बाट जोह रहे अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाना है। Jharkhand की राजधानी रांची समेत बोकारो, गिरिडीह, Kodarma, हजारीबाग के कुछ हिस्से में 21 अगस्त को गर्जन और वज्रपात के साथ बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार बंगाल की खाड़ी में फिर निम्न दबाव का लो प्रेशर एरिया बन रहा है। इसकी वजह से 21 अगस्त को Jharkhand में कई इलाकों में भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही 45 से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तूफानी हवा चलने के खतरे के लेकर भी सतर्क रहने की चेतावनी जारी की गई है। Jharkhand के तीन कांग्रेसी विधायकों को मिली जमानत, बोले सीएम ने गलत फंसाया। कलकत्ता हाई कोर्ट ने Jharkhand के जामताड़ा से कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी के साथ खिजरी से विधायक राजेश कच्छप और कोलेबिरा के विधायक नमन बिक्सल को शनिवार को अंतरिम जमानत दी। Jharkhand के इन तीनों विधायकों को पश्चिम बंगाल के हावड़ा में 50 लाख से अधिक नकदी के साथ पकड़ा गया था। बता दें, जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने कहा कि मुख्यमंत्री ने राजनीतिक फायदे के लिए हमें गलत तरीके से फंसाया है। बरामद पैसा हमारा था, हमारी रगों में कांग्रेस का खून है, हम कभी भाजपा में शामिल नहीं हो सकते। तीन विधायक वैसे भी सरकार नहीं गिरा सकते। बता दें कि Jharkhand के तीन कांग्रेस विधायकों इरफान अंसारी, राजेश कच्छप और नमन बिक्सल कोगरी को 30 जुलाई को हावड़ा जिले के पंचला में उनकी कार से लगभग उनचास लाख रुपए नकद जब्त करने के बाद पश्चिम बंगाल पुलिस ने गिरफ्तार किया था।
पत्थलगड़ी समर्थकों पर से केस वापस, हेमंत सोरेन की मंजूरी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सीएनटी एसपीटी में संशोधन का विरोध करने के कारण तथा पत्थलगड़ी का समर्थन कर रहे व्यक्तियों के विरुद्ध गुमला थाना में दर्ज केस को वापस लेने के संबंधित प्रस्ताव पर अपना अनुमोदन दिया है। सीएनटी एसपीटी में संशोधन का विरोध तथा पत्थलगड़ी करने के आरोप में गुमला थाना में जिन लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर मुकदमा दायर किए गए हैं, उनके प्रत्याहरण से संबंधित गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रस्तावित संकल्प प्रारूप को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी स्वीकृति दे दी है। गढ़वा में ग्रामीणों ने थाना भवन पर किया पथराव, पुलिसकर्मी घायल। Jharkhand के गढ़वा में मेराल थाना क्षेत्र के हासनदाग गांव के एक वृद्ध के संदिग्ध हत्यारों को थाना से छोड़ देने को लेकर आक्रोशित ग्रामीणों ने शनिवार को मेराल थाना पर जमकर बवाल काटा। आक्रोशित लोगों ने मेराल थाना भवन पर ही जमकर पथराव कर दिया। इस घटना में पुलिसकर्मियों सहित करीब एक दर्जन लोग घायल हो गए। इस दौरान पुलिस ने भी पथराव कर रहे ग्रामीणों पर हल्का बल का प्रयोग किया। साथ ही पुलिस ने आंसू गैस भी छोड़े। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों में पंद्रह विषयों पर 22 अगस्त से पोस्टर प्रतियोगिता। Jharkhand के सरकारी विद्यालयों में 22 अगस्त से पोस्टर प्रतियोगिता होगी। छठी से बारहवीं कक्षा के लिए स्कूलों में राष्ट्रीय जनसंख्या शिक्षा परियोजना कार्यक्रम के तहत होने वाली प्रतियोगिता में विद्यार्थियों को पंद्रह विषयों पर पोस्टर तैयार करने होंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों को निर्देश दिए हैं। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद के निदेशक किरण कुमारी पासी ने कहा है कि 22 से 26 अगस्त तक प्रतियोगिता होगी। इसके बाद 29 से 30 अगस्त तक स्कूल में सर्वश्रेष्ठ तीन तीन प्रतिभागियों की प्रतियोगिता प्रखंड स्तर पर होगी। इसके बाद 1 से 4 सितंबर तक जिला स्तर पर इसका आयोजन होगा। यहाँ सर्वश्रेष्ठ पोस्टर बनाने वाले पुरस्कृत किए जाएंगे। अनुबंध सहायक प्राध्यापकों का अनिश्चितकालीन धरना समाप्त। Jharkhand सहायक प्राध्यापक अनुबंध संघ का राजभवन के सामने विगत 24 दिनों से जारी राज्य स्तरीय अनिश्चितकालीन ध्यानाकर्षण धरना प्रदर्शन शनिवार को समाप्त हुआ। रांची विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अजीत कुमार सिन्हा, प्रति कुलपति professor Kamini Kumar, registrar doctor Mukund Chandra Mehta ने धरना स्थल पर पहुंचकर अनुबंध सहायक प्राध्यापकों से वार्ता की। साथ ही उन्हें जूस पिलाकर अनिश्चितकालीन धरना समाप्त कराया। Jharkhand के पूर्व राज्यपाल सैयद सिब्ते रजी का लखनऊ में निधन। Jharkhand के पूर्व राज्यपाल सैयद सिब्ते रजी का शनिवार को निधन हो गया। उन्होंने लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के ट्रामा सेंटर में आखिरी सांस ली। सैयद रजी तिरासी साल के थे। बता दें वे 2004 से 2009 तक Jharkhand के राज्यपाल रहे थे। उनके निधन पर राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शोक जताया है।
सैयद सिब्ते रजी का जन्म 7 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को उत्तर प्रदेश के रायबरेली में हुआ था। उन्होंने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत कांग्रेस से की थी। वे छात्र जीवन से ही राजनीति में आ गए थे। वे Jharkhand के अलावा असम के भी राज्यपाल रहे थे। बूढ़ा पहाड़ में सक्रिय पाँच लाख का इनामी माओवादी रविंद्र मेहता अरेस्ट। Jharkhand छत्तीसगढ़ के बॉर्डर बूढ़ा पहाड़ के आसपास के क्षेत्रों में सक्रिय इनामी माओवादी रविंद्र मेहता उर्फ छोटू व्यास को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। इस पर पाँच लाख रुपए का इनाम घोषित था। नक्सलियों के खिलाफ लगातार चलाए जा रहे अभियान के क्रम में पुलिस को सफलता मिली है। रविंद्र मेहता पलामू के विश्रामपुर थाना क्षेत्र के कौड़िया का रहने वाला है। इसके खिलाफ कई थानों में मामले दर्ज हैं। पारा शिक्षकों को हुए भुगतान की शिक्षा सचिव ने मांगी रिपोर्ट। राज्य में पारा शिक्षकों यानी सहायक अध्यापक की मानदेय बढ़ोतरी में नियमावली की अनदेखी की गई है। पारा शिक्षकों की सेवा शर्त नियमावली में स्पष्ट उल्लेख है कि पारा शिक्षकों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र के सत्यापन के बाद ही मानदेय में बढ़ोतरी की जाएगी, लेकिन बिना प्रमाण पत्र जाँच के ही मानदेय में बढ़ोतरी कर दी गई है। शिक्षा सचिव ने पूरे मामले को गंभीरता से लिया है। राज्य में लगभग बासठ हजार पारा शिक्षक हैं। इनमें से लगभग तेरह हजार पारा शिक्षक शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल हैं। इन शिक्षकों के अलावा उनचास हजार पारा शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल नहीं हैं। शिक्षकों के प्रमाण पत्र की जांच प्रक्रिया चल रही है। खराब मौसम से फ्लाइट रद्द। Jharkhand में खराब मौसम का असर विमान सेवाओं पर भी पड़ा है। इंडिगो ने मुंबई, अहमदाबाद, पटना, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलुरु की फ्लाइट को रद्द कर दिया है। बारिश की वजह से सुबह रांची एयरपोर्ट से जाने वाली कई फ्लाइट को कैंसिल कर दिया गया। शहर के कई इलाकों में बड़े बड़े पेड़ उखड़ गए हैं। इसकी वजह से इस मार्ग से आवागमन पर भी असर पड़ा है। बता दें, तैंतीस केवी का पोल गिर जाने की वजह से शहर के कई इलाकों में बिजली भी बाधित है। रांची स्थित मौसम विभाग के अभिषेक आनंद ने बताया है कि Jharkhand के चतरा, पूर्वी सिंहभूम और कोडरमा जिलों में अभी जोरदार बारिश हो सकती है। चतरा के दृष्टिबाधित सौरभ का माइक्रोसॉफ्ट में इक्यावन लाख के सालाना सैलरी पर चयन। चतरा के टांडवा के महेश प्रसाद गुप्ता के दृष्टिबाधित पुत्र सौरभ को माइक्रोसॉफ्ट ने इक्यावन लाख रुपए प्रति वर्ष का पैकेज ऑफर किया है। आत्मविश्वास और प्रतिभा से लबरेज सौरभ आज के युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत बन गए हैं। बता दें, सौरभ बचपन से ही पढ़ लिख कर कुछ बनना चाहते थे, लेकिन बचपन में ही आँख की रोशनी गंवा बैठे। इसके बाद पिता की प्रेरणा और अपनी मेहनत से लक्ष्य हासिल करने में सफल रहे। वह वर्तमान में जेईई मेंस में सफलता पाकर आईआईटी दिल्ली में तीसरी वर्ष में अध्ययनरत हैं। इसी बीच उनका चयन माइक्रोसॉफ्ट में हो गया है।
रामगढ़ के नलकारी नदी में कार व बाइक सवार आधा दर्जन लोग लापता। Jharkhand की राजधानी समेत कई जिलों में रुक रुक कर लगातार हो रही बारिश के बीच पतरातू लेक रिसोर्ट क्षेत्र में बड़ी घटना घट गई है। पतरातू डैम के पास नलकारी नदी में पानी के तेज बहाव में कार व एक बाइक समा गया। इससे आधा दर्जन लोग लापता हो गए। स्थानीय गोताखोरों ने ग्रामीणों की मदद से बारिश के बीच घंटों के प्रयास के बाद ग्रामीणों ने एक महिला व एक पुरुष के शव को पानी से बाहर निकाला। ग्रामीणों ने पूरी तरह से पानी में डूबे J A zero one N सत्तावन छियालीस नंबर की अल्टो कार को भी किसी तरह से बाहर निकाला, जबकि अभी तक बाइक का कोई अता पता नहीं चल सका है। सोलह लाख की ठगी का आरोपी गिरफ्तार। अपराध अनुसंधान विभाग के अधीन संचालित साइबर थाने की पुलिस ने बिहार के मोतिहारी जिले के बंजरिया थाना क्षेत्र के चेलाहा गांव निवासी अख्तर अंसारी को गिरफ्तार किया है। पुलिस का दावा है कि अख्तर अंसारी ने रांची के ही दो अलग अलग व्यक्तियों से करीब 16 लाख की ठगी की है। पुलिस ने आरोपितों के पास से एक रुपए की भी बरामदगी नहीं की, लेकिन दावा किया है कि ठगी में उपयोग में लाए गए विभिन्न बैंकों के 31 डेबिट व क्रेडिट कार्ड तथा तीन मोबाइल व पासपोर्ट जब्त किया गया है। बुधवार को होगी Jharkhand कैबिनेट की बैठक। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने सोमवार को प्रस्तावित कैबिनेट की बैठक के टलने की सूचना जारी की है। कैबिनेट की बैठक को लेकर गुरुवार को अधिसूचना जारी हुई थी, लेकिन इसके बाद लगातार तीन दिनों तक यानी कि शुक्रवार, शनिवार और रविवार को छुट्टी होने के कारण कई विभाग बैठक के लिए मसौदे पर विस्तृत चर्चा नहीं कर पाए और न ही इसके लिए कैबिनेट नोट तैयार हो सका। ऐसे में कैबिनेट की बैठक को दो दिनों के लिए टाल दिया गया है और अब अधिकृत तौर पर यह बैठक बुधवार को होगी। बता दें, बैठक में राज्य में सहायक शिक्षकों की नियुक्ति से संबंधित प्रस्ताव आएगा। ज्ञात हो कि पूरे राज्य में लगभग पचास हजार सहायक शिक्षकों की नियुक्ति की जानी है। पंकज मिश्रा इलाज के लिए जा सकते हैं एम्स। रिम्स प्रबंधन ने जेल प्रशासन को विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की बीमारी की जानकारी उपलब्ध कराई है, जिसके बाद उन्हें हायर सेंटर ले जाया जाने का रास्ता साफ हो गया है। उन्हें बेहतर इलाज के लिए एम्स ले जाया जा सकता है। रिपोर्ट में बताया गया है कि पंकज मिश्रा को पेट की बीमारी, पेंक्रियाटाइटिस और मानसिक बीमारी के बारे में बताया। प्रबंधन की ओर से भेजी गई रिपोर्ट में कहा गया है कि रिम्स में पेट रोग विशेषज्ञ नहीं है, जिस कारण उन्हें हायर सेंटर रेफर किया गया है। Jharkhand में तेज हवाओं के साथ बारिश का कहर। Jharkhand में तेज हवाओं के साथ भारी बारिश से जनजीवन प्रभावित है। रांची के कांके स्थित बोडया अरसंडे सड़क पर पेड़ गिर गया। इससे कुछ देर के लिए आवागमन प्रभावित रहा। दिन भर हो रही बारिश से लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो गया है। पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया प्रखंड क्षेत्र में शुक्रवार की रात से शुरू हुई बारिश एवं तेज हवा से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया।
सबसे अधिक समस्या चाकुलिया स्थित रेलवे अंडर ब्रिज में उत्पन्न हुई। बता दें, रेलवे अंडर ब्रिज में लगभग पाँच फीट पानी जम गया। रांची में आरआरबी की परीक्षा, ट्रेनों में बढ़ेंगे कोच। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ एवं रांची में होने वाले रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए यात्रियों तथा परीक्षा के बाद वापस जाने के लिए परीक्षार्थियों की सुविधा के लिए रांची रेल मंडल ने कई ट्रेनों में अतिरिक्त कोच की सुविधा उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। बता दें, पिछले दिनों अभ्यर्थियों ने रांची रेलवे स्टेशन पर हंगामा खड़ा कर दिया था। इसके बाद रांची रेल मंडल ने ट्रेनों में अतिरिक्त कोच लगाने का फैसला किया है। धनबाद में कोयला उठाव के लिए देनी होगी एक हजार रुपये प्रति टन रंगदारी। रंगदारों के सरदार ने बाघमारा कोयलांचल में कोयला उठाव के लिए रंगदारी में एक बार फिर बढ़ोतरी की है। बाकायदा फरमान जारी किया गया है। लीकेज व ई ऑक्शन का कोयला उठाव करने पर प्रति टन पहले दी जाने वाली रंगदारी में 250 से 600 रुपये तक की बढ़ोतरी की गई है। सरदार के नए फरमान के मुताबिक ई ऑक्शन का कोयला उठाव करने पर अब उद्यमियों को एक हज़ार रुपये प्रति टन रंगदारी देनी होगी, जबकि लिंकेज कोटे के लिए नौ सौ रुपये प्रति टन रंगदारी देनी होगी। धनबाद के शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज की सफाई पर हर माह खर्च होते हैं इक्कीस लाख रुपए। धनबाद जिले के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल की साफ सफाई का हाल किसी से छुपा नहीं है। यहाँ की सफाई व्यवस्था पर हर माह इक्कीस लाख रुपए खर्च होते हैं। इसके बावजूद अस्पताल के अंदर से बाहर तक गंदगी पसरी मिल जाएगी। नतीजा, मरीजों के साथ आने वाले काफ़ी को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। हालात इतने खराब हैं कि शौचालय से आ रही बदबू या वार्ड की गंदगी की वजह से मरीज काफ़ी असहज महसूस करते हैं। बुढ़ा पहाड़ पर नक्सलियों के खिलाफ अभियान तेज। Jharkhand और छत्तीसगढ़ की सीमा पर स्थित नक्सलियों का गढ़ बुढ़ा पहाड़ पर सीआरपीएफ ने राज्य पुलिस के साथ बड़ा अभियान चला रखा है। यह पहाड़ Jharkhand के लातेहार और गढ़वा तथा छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले की सीमा से घिरा हुआ है। बता दें, लातेहार जिले के थलिया व तीसिया जंगल की तरफ से सीआरपीएफ और Jharkhand पुलिस ने अभियान शुरू किया, जबकि छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले की तरफ से पीपर ढाबा और चुनचुना पुंदाग जंगल की तरफ से सीआरपीएफ और छत्तीसगढ़ पुलिस ने मोर्चा संभाल रखा है। वकील राजीव कुमार को रांची लाने की इजाज़त। कोलकाता में 50 लाख रुपए के साथ गिरफ्तार अधिवक्ता राजीव कुमार को रिमांड पर लेने के लिए ईडी को कोलकाता स्थित बैंकशाल न्यायालय से भी अनुमति मिल गई है।
इससे पहले बंगाल पुलिस ने ईडी की रिमांड में अड़चन डालने की कोशिश की थी। बंगाल पुलिस को जैसे ही सूचना मिली कि ईडी की टीम राजीव कुमार को रिमांड पर लेकर रांची ले जाने के लिए कोलकाता पहुँच चुकी है। सूचना मिलते ही बंगाल पुलिस ने बैंकशाल कोर्ट में एक आवेदन दे दिया कि उन्हें राजीव कुमार की आवाज़ का नमूना लेना है, इसलिए उन्हें कोलकाता में ही रहने दिया जाए। पांचवी सीनियर हॉकी चैंपियनशिप का सिमडेगा में 27 से आयोजन। राष्ट्रीय खेल दिवस सह हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के अवसर पर 27 से 29 अगस्त 2022 तक हॉकी Jharkhand की ओर से सिमडेगा में पांचवी राज्य स्तरीय सीनियर महिला एवं पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया है। प्रतियोगिता में जिला के महिला एवं पुरुष हॉकी टीम भाग लेंगी। इसके लिए शुक्रवार का चयन ट्रायल किया गया। इस मौके पर इंटरनेशनल हॉकी खिलाड़ी सलीमा टेटे और संगीता कुमारी ने चयनित हॉकी खिलाड़ियों को कई टिप्स भी दिए। सेना में महिला अग्निवीर भर्ती के लिए आवेदन शुरू, नवंबर में रैली। सेना में अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीर पुरुष के साथ अब महिलाओं की भर्ती की सूचना भी जारी हो गई है। प्रदेश के सभी पचहत्तर जिलों की महिला अग्निवीर भर्ती की सूचना सेना भर्ती बोर्ड लखनऊ से जारी की गई है। महिला अग्निवीरों की भर्ती के लिए भी ऑनलाइन आवेदन करना होगा। सात सितंबर तक आवेदन मांगे गए हैं। तीस नवंबर से 10 दिसंबर के बीच महिला अग्निवीर भर्ती रैली का आयोजन होगा। इच्छुक अभ्यर्थी सेना की website join Indian army dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को सलाह है कि आवेदन करने से पूर्व पूरी भर्ती नोटिफिकेशन जरूर पढ़े। आदिवासी समुदाय में पत्थलगड़ी पुरानी परंपरा। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री सचिवालय की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि Jharkhand के आदिवासी समुदाय और गाँव में विधि विधान तथा संस्कार के साथ पत्थलगड़ी की परंपरा पुरानी है। पत्थलगड़ी से मौजा, सीमाना, ग्राम सभा और अधिकार की जानकारी रहती है। वंशानुगत पूर्वज और मरनी जो व्यक्ति मृत हो गए उनकी याद को संजोए रखने के लिए भी पत्थलगड़ी की परंपरा रही है। कई गांवों में अंग्रेजों या दुश्मनों के खिलाफ लड़कर शहीद होने वाले वीर सपूतों के सम्मान में भी पत्थलगड़ी की जाती रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.